IES, GATE, PSU and all technical exams की कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स के साथ ऑनलाइन स्टडी करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक कर लेवे और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 7 तक कंप्लीट कर लिया था पिछले वाले लेक्चर में। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं question number 8। If a wooden circular log is to be used to make a rectangular section of strongest beam, मतलब कोई सर्कुलर सेक्शन है, ठीक है, उसका हम क्या कर रहे हैं, ये क्या बोल रहा है कि आप एक रेक्टेंगुलर सेक्शन बनाओ। ये सर्कुलर सेक्शन है किसी वुड का, और बोल रहा है कि सर्कुलर सेक्शन वुड के सर्कुलर सेक्शन में से काट के आप एक रेक्टेंगुलर सेक्शन बनाओ ऑफ स्ट्रॉन्गेस्ट स्ट्रेंथ, जिसकी स्ट्रेंथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है। Then prove that, फिर उसको प्रूव करो, ठीक है। एक बनाया हमने इस तरीके से रेक्टेंगुलर बना लिया, फिर कह रहा है then prove that the ratio of depth to width of beam is √2, और फिर प्रूव करना है कि आपकी ये जो y मान लिया इसको y है और ये इसकी ये y है और ये हमने मान लिया x, तो कह रहा है कि आप प्रूव करो कि आपकी जो y by x है वो आपकी √2 है, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, <clears throat> देखो इसको, ये आपका सर्कुलर सेक्शन है, उसका क्या किया हमने एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक काट लिया, ठीक है, रेक्टेंगुलर ब्लॉक काट लिया हमने, ओके। <clears throat> फिर क्या किया, ये एक तरीके से आपका ट्रायंगल बन गया, तो इस ट्रायंगल से आपका ये रिलेशन आ गया x square plus y square equals to d square, ठीक है। फिर जब भी सेक्शंस की बात आती है तो हमें सीधा सीधा सेक्शन ऑफ मॉडुलस माइंड में आता है, क्योंकि ये इनका डिफ्रेंसिएशन किसके हिसाब से होता है, अलग अलग सेक्शन ऑफ मॉडुलस के हिसाब से ही तो होता है। जैसे मैंने आपको एक बार बताया था इससे पिछले से पिछले लेक्चर में कि section modulus of I section is greater than section modulus of rectangular section is greater than section modulus of square section is greater than section modulus of circular section, ठीक है। तो सर्कुलर जो सेक्शन मॉडुलस है उसके हिसाब से इनका डिफरेंशिएशन होता है। तो यहाँ पर हम सेक्शन मॉडुलस फाइंड आउट कर लेते हैं इस रेक्टेंगुलर सेक्शन का, ठीक है। सेक्शन मॉडुलस होता क्या है, आई अपॉन वाई मैक्सिमम होता है या नहीं होता है। आई क्या होता है, B D cube upon 12 rectangle का, <clears throat> ठीक है। एंड वाई मैक्सिमम कितना हो गया, अगर ये आपकी न्यूट्रल एक्सिस है तो वाई मैक्सिमम कितना हो गया, वाई बाई 2, ठीक है। टोटल वाई है तो वाई बाई 2 हो गया, ठीक है, y by 2। Simply solve करना है इसको, आपका क्या आ जाएगा x d square minus x square by 6। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जो भी आप बीम बना रहे हो रेक्टेंगुलर बीम, वो स्ट्रॉन्गेस्ट स्ट्रेंथ होनी चाहिए उसकी। तो स्ट्रॉन्गेस्ट स्ट्रेंथ मतलब मैक्सिमम स्ट्रेंथ, मैक्सिमम स्ट्रेंथ लेने के लिए आप सेक्शन मॉडुलस का डिफ्रेंशिएशन कर दो with the respect of x, तो d z upon d x। तभी मैक्सिमम या मिनिमम निकालने के लिए हम हमेशा डिफ्रेंशिएशन ही करते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो जो ये हमारा ये इक्वेशन है इसको आप डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो आपकी x क्या जाएगा, d by √3, ये आपकी विड्थ आ गई, ठीक है। इस विड्थ को आप उठाओ <coughs> और इस विड्थ को उठा के आप यहाँ पुट कर दो तो आपका y find out हो जाएगा। ओके, y मतलब डेप्थ, आप उठा के इस रिलेशन में रखोगे तो आपकी डेप्थ फाइंड आउट हो जाएगी। ये डेप्थ क्या जाएगी, y equals to root under 2 by d। ठीक है, क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, आप क्या करो, depth upon width root 2 prove कर दो, तो आप ये और ये इन दोनों का रेशियो निकाल लो, this upon x, ये रख दो उठा के इसके डिनोमिनेटर में। ठीक है, तो सिंपली आप y by x निकालोगे, y आपके पास है, x आपके पास है, तो आपका √2 हो जाएगा, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, question number 9, compare the moment of resistance from a beam of square cross section placed. ये क्या बोल रहा है कि आपका जो सेक्शन मॉडुलस है उनका कंपैरिजन करो। कब, जब पहला क्या बोल रहा है, two sides horizontal, two side horizontal मतलब आपका इस तरीके से है, दोनों साइड हॉरिजॉन्टल है, ये दोनों साइड हॉरिजॉन्टल है, ये दोनों साइड हॉरिजॉन्टल है। और सेकंड क्या बोल रहा है, डायगोनल्स हॉरिजॉन्टल, जब आपके डायगोनल्स हॉरिजॉन्टल हो, मतलब ये डायगोनल्स इस तरीके से डायगोनल हो गए, ये डायगोनल हो गया, ये डायगोनल, मतलब इस तरीके से। ठीक है, तो एक तो इस तरीके से सेक्शन है आपका और एक ये रेक्टेंगुलर सेक्शन है। तो दोनों सेक्शंस के आपका जो सेक्शन मॉडुलस है उनको कंपेयर करना है कि किसका सेक्शन मॉडुलस ज़्यादा होगा, किसका सेक्शन मॉडुलस कम होगा। I think question यही खत्म हो गया। ठीक है, हाँ, फिर क्वेश्चन नंबर 10 आ गया। ओके, तो 9 क्वेश्चन ये बोल रहा है, इसको कैसे करेंगे, देखो सिंपल है, उसी तरह सेक्शन मॉडुलस निकालना है। सेक्शन मॉडुलस मतलब आगे देखने से पहले लिखे सेक्शन मॉडुलस मतलब आई अपॉन वाई मैक्स, ये निकालना है दोनों सेक्शंस के लिए। अब आपको वाई आई तो पता है, BD cube upon 12 होता है, वाई मैक्स क्या हो जाएगा, जो जैसे ये है तो वाई मैक्स क्या हो जाएगा, इतनी डिस्टेंस, बस यही निकालना है। देखो क्वेश्चन नंबर 9 में पहला तो ये रेक्टेंगल दोनों साइड हॉरिजॉन्टल हो गया, ये हो गया, इसका कैसे आ जाएगा, BD cube upon 12 तो आई हो गया, सेक्शन मॉडुलस का फॉर्मूला यही होता है आई अपॉन वाई मैक्स। ठीक है, तो BD cube upon 12 इसकी दिस और ये लाइट दोनों बराबर है, तो बी की पावर 4 हो जाएगा ऊपर, तो डिवाइडेड बाई 12, और वाई मैक्स क्या हो जाएगा, अगर ये न्यूट्रल एक्सिस तो बी बाई 2। तो ये सेक्शन मॉडुलस आ गया इसके लिए। ठीक है, अब बात आ जाती है इसके लिए। इसके लिए देखो अब ये इस तरीके से डायमंड के जैसे बन गया इस तरीके से, तो हम सीधा तो लगा नहीं सकते इसका। ओके, तो इसकी न्यूट्रल एक्सिस क्या हो गई, ये न्यूट्रल एक्सिस हो गई इसकी। अब आप ये ध्यान रखना है इसमें जो इसकी ये इस तरीके से होता है, देखो इसमें तो टोटल हाइट बी है, अगर हम इसको घुमा के इसको इस तरीके से बना देंगे अगर, ठीक है, अगर इस तरीके से बना देंगे तो इसकी जो ये कंप्लीट यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये विड्थ रहेगी, ये होती है √2 b। Okay, √2 और इसकी जो ये डिस्टेंस है वो, ठीक है। और तो फिर इसकी आधी कितनी हो जाएगी, अगर आधी की बात करें तो कितनी हो जाएगी, √2 b by √2। तो इस √2 को क्या लिख सकते हैं, √2 बी अपॉन नीचे क्या लिख सकते हैं, √2 √2 लिख सकते हैं इसको, मल्टीप्लाइड बाई √2 से √2 कट जाएगा तो क्या हो जाएगा, बी बाई √2। तो इसकी जो इतनी सी डिस्टेंस रहती है वो रहती है आपकी बी बाई √2, ठीक है। अब B D cube upon 12 लगा लो, इसका मध्य को छोड़ो, <coughs> इसको देखने की जरूरत नहीं है, B D cube upon 12 लगा लो आप, ठीक है। तो ये न्यूट्रल एक्सिस हो गई। अच्छा देखिए इसको छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मैं समझा देता हूँ, चलो मैं सीधा बताता लेकिन कोई बात नहीं। इसको कैसे समझोगे कि आप इस कंप्लीट का एक साथ नहीं निकाल सकते। हम क्या करेंगे, यहाँ से मान के इस ऊपर वाले का एक साथ निकालेंगे और इसको 2 टाइम्स कर देंगे तो नीचे वाले का भी सेक्शन मॉडुलस आ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो हम ऊपर का निकालने के लिए यहाँ देखो इसके ऊपर वाले सेक्शन का यहाँ निकाल रहे हैं, ठीक है। इसका B D cube upon 12 निकालो तो बी तो क्या हो गया, इसका बी हो गया, डी क्या हो गया, एच हो गया, मान लिया इसकी हाइट टोटल एच है हमने मान ली, ठीक है। तो B H cube upon 12, तो ये 12, अब देखो ये 12 नहीं आया, 12 क्यों नहीं आया, क्योंकि रेक्टेंगुलर सेक्शन होता है उसके लिए होता है B D cube upon 12, ठीक है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं भी कंफ्यूज हो गया फिर यार, ठीक है। लेकिन जो रेक्टेंगल होता है इस तरीके से ट्रायंगल होगा, रेक्टेंगल के लिए तो B D cube upon 12 आएगा, ठीक है। लेकिन जो ट्रायंगल होगा उसका अगर आप सेक्शन मॉडुलस निकालोगे और उसके लिए आप आई देखोगे तो उसके लिए आई क्या रहेगा आपका, बी डी क्यूब अपॉन, अब यहाँ बी डी नहीं आएगा क्योंकि डेप्थ थोड़ी होती है, यहाँ तो हाइट होती है, ठीक है। तो B H cube upon 36, ठीक है, इसका 36 होता है, ध्यान रखना। अब एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए क्या करोगे आप, दिस ये तो आएगा ही आएगा प्लस ए आर का स्क्वायर, जैसे हमने क्वेश्चन किया था इससे पिछले वाले लेक्चर में किया था क्वेश्चन, तो एरिया इंटू उसका आर का स्क्वायर, are क्या होता है, उस ए जो आपका एरिया है उसका मिड जो पोर्शन है वहाँ से डिस्टेंस, तो वहाँ से डिस्टेंस कितनी हो गई इसकी, h/3 हो गई, ठीक है। तो h/3 का स्क्वायर, इसको आप सोल्व करोगे तो आपका ये आ जाएगा बी एच क्यूब अपॉन 12, ठीक है। तो ये बी एच क्यूब, अब देखो ये बी एच क्यूब अपॉन 12 तो सिर्फ आधे पोर्शन के लिए आया है, बी एच क्यूब 12 मतलब आधे पोर्शन के लिए, तो कंप्लीट के लिए कितना आ जाएगा, 2 times of B H cube upon 12, okay. तो बस ये 2 times of B H cube upon 12 लगा लो। बी क्या हो गया यहाँ पर, बी आपका यह हो गया, एच क्या हो गया यहाँ पर, एच आपका ये हो गया, बी एच क्यूब अपॉन 12 लगा लोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो देखो इसको समझ गए ना, इसको आप खुद से भी समझ सकते हो, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप खुद देख के एनालाइज करके भी समझ सकते हो, ओके। मैं भी आपको बोलता हूँ अगर मेरी बात समझ नहीं आई है तो आपके सामने क्वेश्चन है तो आप भी समझ सकते हो उसको, ओके।
कोई कोई ज़रूरी नहीं है हर बात ही समझ आए, कोई बात समझ नहीं भी आती किसी की, ठीक है। तो देखो इन दोनों को कंपेयर करो, वो बोल रहा है कि दोनों को कंपेयर करो, आप दोनों को कंपेयर करोगे तो आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ √2 एक्स्ट्रा आ रहा है, मतलब आपका ये Z1 है वो √2 टाइम्स स्ट्रॉन्ग है इससे, ठीक है। तो देखो आगे पढ़ बता रहा है, hence square section is √2 times stronger than the diamond section if material is same and dimension also same. अगर आपकी मटेरियल सेम है, एक ही मटेरियल है, ठीक है, और उसकी डायमेंशन भी सेम है, तो आपका जो दोनों साइड पैरेलल होगी, ठीक है, मतलब स्क्वायर सेक्शन होगा वो √2 टाइम्स स्ट्रॉन्ग होगा। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 10 देखो। क्वेश्चन नंबर 10 क्या बोल रहा है, for the component loaded with the force F as shown in figure the axial stress at corner point P। इस पॉइंट पर आपको एक्सियल स्ट्रेस फाइंड आउट करना है, इस पॉइंट पर P के ऊपर, और आपका फोर्स देखा रखा है, यहाँ पर कुछ फोर्स लगा रखा है, ओके। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस फोर्स को उठा करके इधर लेके आना है, इस फोर्स को इस साइड लेके आना है, ठीक है। इस फोर्स को लेके आओगे आप यहाँ पर लगाओगे, ठीक है, तो आप लेके आ गए कि मेरा फोर्स यहाँ लग रहा है, साथ ही साथ ये एक मोमेंट भी लेके आएगा। मोमेंट कितने लेके आएगा ये, F into perpendicular distance, ऐसा तो होता ही है, ऐसा ही करते हैं। परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी इसकी, अब देखो इसका सेक्शन का ये दे रखा है नहीं, 2b by 2b का ये सेक्शन है, तो F into complete L है, तो ये मोमेंट यहाँ तक ही तो लगेगा, तो L minus 2b इतना हो जाएगा, ओके। आ जाएगा क्या मोमेंट कितना आ जाएगा, L minus 2b आ जाएगा। सही है? सही नहीं है, ऐसा नहीं आएगा। मोमेंट क्या है, यहाँ पर लगेगा मिड में, आपका ये फोर्स आके यहाँ लगेगा F, ठीक है, और मोमेंट भी इस सेक्शन के अबाउट ही लगेगा, तो टोटल है 2b। तो ये मोमेंट के परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक की लेनी है हमें, यहाँ से यहाँ तक की, तो मोमेंट डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, L minus B ही आएगी केवल, ये इतना B तो नहीं आएगा क्योंकि मोमेंट इसके अबाउट ही लगेगा। आप मोमेंट यहाँ ला करके थोड़ी लगा रहे हो, यहाँ पर थोड़ी लगाओगे, यहाँ पर लगेगा ना, तो टोटल 2b है, तो यहाँ पर यहाँ तक की डिस्टेंस L minus B, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ये छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है, यही इंपॉर्टेंट रहती है। देखो ऐसा ही कर रखा है इसमें, देखो ये फोर्स यहाँ लेके आ गया और एक साथ में एक मोमेंट भी लेके आ गया F L minus B perpendicular distance का, <clears throat> ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पर स्ट्रेस फाइंड आउट करना है आपको। तो स्ट्रेस दो के कारण आएगा, एक तो आपका सिंपली ये फोर्स लग रहा है उसके कारण, ठीक है, तो ये सिंपली फोर्स लग रहा है इसके कारण तो सिंपल स्ट्रेस आ जाएगा, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है, area 2b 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 multiplied by 2b 4b square हो गया। और ये जो मोमेंट लग रहा है इसके कारण बेंडिंग स्ट्रेस आ जाएगा, तो bending stress M upon I dot Y, इस तरीके से निकाल सकते हो। मोमेंट आपका ये रहा F L minus B, okay, I B D cube upon 12, और ये बी हो जाएगा, 2b है टोटल, ये न्यूट्रल एक्सिस हो गई आपकी, तो ये कितनी हो गई <clears throat> B। Simple calculation करनी है आपको, ठीक है। आपका क्या आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन करनी है बाकी बस यहीं तक समझना है आपको। बस आप ये फाइंड आउट कर लोगे और ये फोर्स फाइंड आउट कर गए तो इसके कारण अलग आ जाएगा ये, और इसके कारण यहाँ अलग आ जाएगा। बस सिंपली फिर सोल्व करना है, कुछ नहीं है। Question number 11 is very important. Question number 11 क्या बोल रहा है, a machine frame is shown in figure below is subjected to a horizontal force 600 newton parallel to Z axis. ठीक है, ये जेड एक्सिस के पैरेलल, ये जेड एक्सिस यहाँ लगी हुई है, एक्स एक्सिस आपकी ये है एंड वाई एक्सिस ये है, ठीक है। तो ये जेड एक्सिस है, इसके पैरेलल में एक लोड लगा हुआ है, फोर्स लगा हुआ है 600 न्यूटन का, ठीक है। ये आप इसमें डायमेंशंस देख लो, ये आपकी 500 mm है, ये 300 mm है, इसकी जो डायमीटर है वो कितनी है, 30 mm, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि आप क्या करो, पहली बात क्या बोल रहा है, the normal stress and shear stress in mega pascal at P। ये पी पॉइंट है, इस पी पॉइंट पर आपको क्या निकालना है, <clears throat> एक तो आपको नॉर्मल स्ट्रेस निकालना है, तो यहाँ पर नॉर्मल स्ट्रेस ना करके बेंडिंग स्ट्रेस आएगा, ओके। नॉर्मल स्ट्रेस मतलब बेंडिंग स्ट्रेस के लिए ही बोल रहा है। और दूसरा शियर स्ट्रेस फाइंड आउट करना है, शियर स्ट्रेस मतलब टाउ, ठीक है। दो चीज़ फाइंड आउट हो जाएगी। उसके बाद में आगे और बोल रहा है क्वेश्चन, इतना तो है क्वेश्चन, ठीक है, इसके आगे और है, दो चीज़ तो यहाँ फाइंड आउट करनी है, क्या क्या, नॉर्मल स्ट्रेस मतलब सिग्मा और साथ ही साथ शियर स्ट्रेस मतलब टाउ, दो चीज़ हो गई। उसके साथ में आगे क्या बोल रहा है, आप क्या फाइंड आउट करो। आगे एक क्वेश्चन और बोल रहा है, क्या बोल रहा है, the maximum principal stress मतलब सिग्मा 1 एंड सिग्मा 2, दोनों ही फाइंड आउट कर लेंगे हम, तो एक ही नहीं दोनों ही कर लेंगे, sigma 1 and sigma 2, maximum principal stress and minor principal stress in mega pascal and orientation of the corresponding principal plane. और इस प्लेन का कॉरस्पॉन्डिंग जो प्लेन है वो फाइंड आउट करना है, मतलब थीटा पी। तो चार चीज़ें हो गई, sigma tau this this this, पांच चीज़ें। चार के लिए बोल रहे हैं, हम पांच निकालेंगे, सिग्मा 2 एक्स्ट्रा निकाल लेंगे हम, माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस, ठीक है। तो ये फाइंड आउट करनी है सारी चीज़ें। और क्वेश्चन आपका क्या दे रखा है, <clears throat> ये दे रखा है क्वेश्चन। तो इस पी के कारण, इस पी, ये पी लग रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हमारे पास स्ट्रेस आएगा, बेंडिंग स्ट्रेस आएगा, और कौन सा स्ट्रेस आ सकता है, नॉर्मल स्ट्रेस आएगा, शियर स्ट्रेस आएगा, वो किसके कारण लगेगा इस पर, सिर्फ और सिर्फ इस फोर्स के कारण लगेगा, ठीक है। अब इस फोर्स को आप क्या करो, इसको उठा करके फोर्स को यहाँ लेके आ जाओ, तो यहाँ पर लेके आ गए आप 600 न्यूटन। अब साथ ही साथ ये इसको यहाँ घुमा रहा है इस तरीके से, तो एक मोमेंट भी आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और मोमेंट कितना आ जाएगा, this force 600 multiplied by this perpendicular distance 500, आएगा या नहीं आएगा?
आ जाएगा, ठीक है। अब तो आप यह क्या करो, ये 500 है ना, इसको मीटर में कर लेना, तो 500 का यहाँ पॉइंट लग जाएगा, 0.5। ओके, 0.5 मतलब डिवाइडेड बाई 2, 1/2 हो जाएगा, तो मतलब 300 का एक मोमेंट लग जाएगा यहाँ पर, ठीक है। <clears throat> बस अब दो चीज़ आ गई, और आप अभी पहले क्वेश्चन सोल्व किया था हमने दो चीज़ों के लिए, ठीक है, यहाँ पर फोर्स के लिए या मोमेंट के लिए। इसी तरीके से यहाँ पर भी दो चीज़ों के लिए सोल्व कर लेंगे। देखो किस तरीके से करेंगे। क्या किया यहाँ पर, जो फोर्स लग रहा है इसको फोर्स को उठा करके यहाँ लेके आ गए, शिफ्ट कर दिए, ठीक है, फोर्स को शिफ्ट कर दिए, साथ ही साथ एक मोमेंट भी लगेगा, क्योंकि ये मोमेंट भी तो प्रोड्यूस करेगा इसमें, साथ ही साथ एक मोमेंट भी आ गया, ठीक है। तो फोर्स यहाँ पर, फोर्स तो सीधा 600 न्यूटन का ऐसे कैसे जाएगा, तो 600 न्यूटन का फोर्स तो सीधे सीधे चले गया। बस ये कि ये मोमेंट आएगा, तो मोमेंट कितना आएगा 600, अभी बताया था मैंने 600 multiplied by perpendicular distance, perpendicular distance कितनी है 500 mm, 500 mm को मीटर में चेंज कर लो तो कितनी हो जाएगी 0.5, 0.5 मतलब क्या होता है 1/2, मतलब बाई 2, 2 से डिवाइड करोगे तो 300 आ जाएगा। ये रहा आपका, यहाँ तक समझ आ गया। ये बस दोनों के कारण आपको क्या करना है, निकालना है, जो मैंने बताया था क्या क्या निकालना है हमें, sigma tau, sigma 1, sigma 2, principal plane है ये, ठीक है, एंड थीटा पी, <coughs> सारी चीज़ें निकालनी है। तो ये बोला नॉर्मल स्ट्रेस फाइंड आउट करो, तो नॉर्मल स्ट्रेस लगेगा क्या इसमें, नॉर्मल इस पॉइंट पर नॉर्मल ये इसके कारण लगेगा, तो नॉर्मल स्ट्रेस ना लग के बेंडिंग स्ट्रेस लगेगा, तो इनडायरेक्टली वो बेंडिंग के लिए ही बोल रहा है वो, ठीक है। तो बेंडिंग स्ट्रेस के लिए हमारे पास ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, फॉर्मूला होता है, मोमेंट कितना लगा हुआ है, अब मोमेंट लग जाएगा, मोमेंट कैसे लगेगा, इस 600 multiplied by this perpendicular distance, okay, यहाँ पर लेके आना है, पी पर निकालना है, तो 600 परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है, ये कितनी दे रखा है डिस्टेंस, ये दे रखा है 300 mm दे रखा है, तो 300 mm को 0.3 मीटर हो जाएगी, ठीक है। तो मोमेंट आ गया यहाँ से, आप समझने की कोशिश करना है, क्वेश्चन को बना लेना। तो ये तो एम आ गया अपॉन, ये एक तरीके से क्या है, सर्कुलर सेक्शन है, ठीक है, सिलेंडर की जैसे है, तो इसका जो I रहेगा वो क्या रहेगा, pi by 64 d cube, okay. देखो ये pi by 64 d cube नहीं होता, pi by 64 d raise to power 4 होता है। यहाँ पर 4 कर लेना आप, ओके, ये गलत है, यहाँ पर 4 कर लेना, यहाँ पर 0.03 की पावर 4 है। अब रह गई वाई मैक्स की बात, वाई मैक्स मतलब आपका जो ये सिलेंडर है इसकी न्यूट्रल एक्सिस से, ये न्यूट्रल एक्सिस हो गई, न्यूट्रल एक्सिस से ये डिस्टेंस, ओके। तो ये डिस्टेंस कितनी है, इसकी डायमीटर कितनी दे रखी है क्वेश्चन में, इसकी डायमीटर दे रखी है 30 mm, तो 30 mm का आधा कितना हो गया 15 mm, तो 15 mm को मीटर में चेंज करोगे तो 0.15, और सॉरी ये कितना हो गया, 0.30 mm दे रखा है, इसको चेंज करोगे तो इतना जाएगा। ओके सॉरी इतना नहीं आएगा, इसको पहले आधा कर लो 30, अरे आप खुद कर सकते हो ना यार, देखो 30 दे रखा है इसकी डायमीटर, डायमीटर का आधा कितना हो गया 50 mm। अब 50 mm को आप मीटर में चेंज करोगे तो ऑब्वियस ही बात है 0.015 ही तो आएगा, क्योंकि डिवाइडेड बाई 1000 होगा, तो यहाँ पर 0 लग के पॉइंट लग जाएगा, तो ये आ गया। ठीक है, देखो कैलकुलेशन आप खुद ध्यान दिया करो कैलकुलेशन पर तो। ओके, तो ये आपका ये आ जाएगा, बस आप यहाँ पर ये 4 कर लेना, इसकी पावर 4 होती है। <coughs> बात आ जाती है शियर स्ट्रेस के लिए। शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला ये होता है, मैंने क्वेश्चन सोल्व किया था उससे आया था ये, ठीक है। मैंने बोला था सीधा फॉर्मूला याद रख लो आप बार बार में वो लगाने बैठोगे, T upon IP multiplied by R। Okay, ये फॉर्मूले को हमने ट्रांसफर करके इसमें कन्वर्ट कर लिया था, ठीक है। कन्वर्ट कैसे करोगे, इस IP की वैल्यू रख दो आप, पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू रख दो। पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू क्या रखोगे, पाई डी की पावर 4/32। इस पी की वैल्यू क्या रखोगे, IP की वैल्यू, ठीक है, इसकी वैल्यू रखोगे आप पाई डी की पावर 4/32। ओके, टॉर्क की जगह टॉर्क रहने दो आप, और आर की वैल्यू क्या रख दोगे आप, आर की वैल्यू होती है हमारी D/2, जब हम सर्कुलर सेक्शंस की बात कर रहे हैं तो कितनी रहेगी, यहाँ पे आप रख दो D/2 और ऊपर टी रहेगा ऐसे कैसे। जब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका सिंपली यही आएगा, ठीक है। तो आप इसको अब पहले भी बोला था मैंने याद करने के लिए, अगर याद नहीं किया तो अब भी याद कर लो आप इसको। टॉर्क की सीधा क्या लिख सकते हो आप, 16 T upon pi D cube. किसके लिए, जब आपका ऐसे सर्कुलर सेक्शन हो, ऐसे शाफ्ट वगैरह हो, ऐसे सर्कुलर, ठीक है। जब वो रेक्टेंगल आ गया उसके लिए नहीं लगाना है ये, किसी के लिए भी नहीं, इसके लिए है केवल सर्कुलर्स के लिए। सर्कुलर्स के लिए ज़्यादा पूछता है तो आप इसको याद रख सकते हो। बस आप सीधे उठा उठा के रख दो पहले वैल्यू। अब देखो यहाँ पर टोर्जन कितना लगा हुआ है, 300 न्यूटन मीटर लगा हुआ है, तो 300 कहाँ गया, ये रहा, 16 मल्टीप्लाई बाई 300 डिवाइडेड बाई पाई, और डायमीटर कितनी है 0.03। अब यहाँ पर भी लिखे थे डायमीटर, सिंपली सोल्व करोगे तो याद आएगा आपका। <coughs> दो बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब ये जो शियर स्ट्रेस लगेगा, अभी आप देख लो जो शियर स्ट्रेस लगेगा वो किसी प्लेन पर लगेगा, इस तरीके से शियर स्ट्रेस हो गया हमारे पास, ठीक है। और जो हमारे पास ये बेंडिंग स्ट्रेस आया एक तरीके से नॉर्मल आया, ओके, और ये कहाँ लगा हुआ है, यहाँ लगा हुआ है, तो ये सिंपली इस वाई के ऊपर लगा हुआ है, तो ये हमारा वाई डायरेक्शन में क्या हो गया, नॉर्मल स्ट्रेस हो गया, ठीक है। तो सिग्मा वाई तो क्या हो गया, सिग्मा, ठीक है, टाउ एक्स वाई क्या हो गया, टाउ, ये रही वैल्यूज, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, प्रिंसिपल स्ट्रेस ध्यान रखो, प्रिंसिपल स्ट्रेस निकालो। प्रिंसिपल स्ट्रेस का फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको, normal stress and transformation of strain, stress and strain में पढ़ा था, ये फॉर्मूला याद करने के लिए बोला था।
फॉर्मूला ये है आपका, ठीक है। फॉर्मूला तो आपको याद करने ही पड़ेंगे। इस फॉर्मूले में आपको सीधे वैल्यू पुट करनी है। एक्स तो जीरो हो गया, एक्स पर कुछ नहीं है, वाई आपने अभी निकाला था, ठीक है। देखो ये रहा सिग्मा वाई, ये रहा, टाउ ये रहा, और सिग्मा एक्स तो जीरो है क्योंकि एक ही तो स्ट्रेस लगा हुआ है हमारे पास। ओके, सिंपल इसमें पुट करोगे तो प्लस कर दोगे तो आपका ये आ जाएगा, और माइनस कर दोगे तो आपका ये आ जाएगा। प्लस माइनस चिन्ह रहता है ना यहाँ पर, plus major principal plane, major principal stress के लिए और माइनस माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस के लिए, ठीक है। तो हमारी ये वैल्यू निकालने के लिए बोल रहा है क्वेश्चन, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस निकालो। ये माइनर तो हमने निकाल ली ऐसे ही, ठीक है, ये तो हमने ऐसे ही निकाल ली, ठीक है। हमें ये क्वेश्चन में पूछ रहा है। उसके बाद में क्या पूछ रहा है, आप प्रिंसिपल प्लेन निकालो। प्रिंसिपल प्लेन के लिए फॉर्मूला बताया था tan 2 theta p is equals to 2 time tau x y upon sigma x minus sigma y। Sigma x 0 है, सिग्मा वाई आप उठा के रख देना, इसको रखोगे कैलकुलेटर से सोल्व कर लेना, आपकी ये आ जाएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमें ये पूछा है उसके रिगार्डिंग, ठीक है, उसके रिगार्डिंग क्या प्लेन निकालो, तो ये उसके मेजर के रिगार्डिंग प्लेन आ गया, ठीक है। और ये अगली जो वैल्यू आती है वो कैसे निकालते हो आप, थीटा पी प्लस 90। अगर शियर के लिए बात होती है तो उसके लिए तो शियर के लिए तो थीटा प्लस 45 करते हैं, लेकिन शियर की बात नहीं हो रही, यहाँ प्लेन की बात हो रही है, तो प्लेन की प्लस 90 करोगे तो आपकी ये आ जाएगी, ठीक है। फिर ये आगे तो ऐसे सोल्व कर रखा है कि आपको किसी और दूसरे प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस पूछे तो कैसे निकालोगे आप, आपके पास नॉर्मल स्ट्रेस निकालने किसी एक नॉर्मल स्ट्रेस दे रखा है आपको, नॉर्मल स्ट्रेस स्ट्रेन दे रखा है और किसी दूसरे प्लेन पे पूछे तो उसका फॉर्मूला ये sigma x plus sigma y by 2 plus sigma x minus sigma y by 2 cos 2 theta plus tau x y sine 2 theta. Okay, इसमें आप थीटा की वैल्यू ये रख के भी आप निकाल सकते हो। तो यहाँ पर क्या है, sigma x minus 32 mega pascal. ये तो हमने ऐसे ही फाइंड आउट कर रखा है सिर्फ जस्ट नॉलेज के लिए, ठीक है। तो आपकी चारों चीज़ें पता लग गई, ये आ गया चारों चीज़ें, ठीक है। वापस से देखो क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो, अच्छा क्वेश्चन है, वापस से देख के समझो एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 देखो, क्वेश्चन नंबर 12 क्या बोल रहा है, देखो क्वेश्चन दिखा देता हूँ पहले। क्वेश्चन में कुछ नहीं है ही नहीं, वो तो ऐसे ही देखो बता रहा है, फिर भी पढ़ लो क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, draw the state of stress at point 1 2 3 4 up to 9, ठीक है। ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 9 पॉइंट्स दे रखे हैं। इस पॉइंट पर आपका जो स्ट्रेस लगेगा इस पर, ठीक है। ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, ठीक है। इसके ऊपर एक यूडीएल लगी हुई है, तो इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पर, इस ये 9 पॉइंट्स है। इसके ऊपर आपके शेयर लगेंगे, कंप्रेसिव फोर्स लगेंगे या फिर टेंजाइल फोर्स लगेंगे, ये आपको बताने हैं डायग्राम बना बना के, <coughs> ठीक है, यही बता देता हूँ मैं। आप पहले पॉइंट के लिए देखो, जो पहला पॉइंट है हमारा बीम किस तरीके से बेंड होगा, ये हमारा बीम इस तरीके से बेंड होगा, ऑब्वियस सी बात है। ओके, इस तरीके से होगा। तो ऊपर के जितने मटेरियल है, ऊपर के ये जितने हैं वो तो कंप्रेशन में आ जाएंगे। ऊपर का जो ये वाला है ऊपर का, ये तो कंप्रेशन में आएगा और नीचे का टेंशन में आएगा, सीधी बात है। और बीच में इसके कहीं न्यूट्रल एक्सिस होगी, होगी या नहीं होगी? होगी न्यूट्रल एक्सिस। न्यूट्रल एक्सिस पे ना तो कंप्रेशन होता है और ना ही टेंशन होता है, इतनी बात आपको पता है। बस अब आप सोल्व कर सकते हो। 1 के लिए देखो, 1 के लिए ऊपर है, ऊपर सीधा सीधा कंप्रेशन लगेगा 1 के ऊपर तो। <coughs> ठीक है, 1 हो गया। 2 के लिए देखो, आप 2 के लिए देखोगे तो ये एक तरीके से न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर है 2। ठीक है, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर ना तो कंप्रेशन लगता है ना ही टेंशन लगता है, तो कंप्रेशन टेंशन की बात तो छोड़ो, लेकिन उस पर शेयर तो लगेगा। शेयर क्यों लगेगा? क्योंकि ऊपर का पोर्शन कुछ इस तरीके से होगा और नीचे का पोर्शन कुछ इस तरीके से होगा। ऊपर का पोर्शन और नीचे का पोर्शन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे कंप्रेशन टेंशन में तो, लेकिन उस पर शेयर अप्लाई हो जाएगा, क्योंकि शेयर के कारण ही तो टेंशन और कंप्रेशन जीरो कर दिया। नीचे कुछ टेंशन लगा, ठीक है, ऊपर कुछ कंप्रेशन लगा, तो इन दोनों के बीच में जब ये यहाँ पर मिले तो ये तो कुछ टेंशन लगाएगा, ये कुछ कंप्रेशन लगाएगा, तो दोनों मिल करके क्या करेंगे, इसको न्यूट्रल कर देंगे। किसकी हेल्प से? शेयर की हेल्प से। तो 2 के ऊपर आपका शेयर तो लगेगा ही लगेगा। और शेयर लगेगा कैसे? देखो ये इस तरीके से प्लेन है, आपका बीम इस तरीके से बेंड हो रहा है, इस तरीके से बेंड हो रहा है, तो आपका जो 2 है वो किस तरीके से बनने की कोशिश करेगा, ये आपका 2 है, ठीक है, ये पोर्शन आपका पास आने की कोशिश करेगा। इस पर आप लगा अज्यूम करो, यहाँ पर आपका 2 ये ब्लॉक रखा है, आपका बेंड इस तरीके से बेंड होगा, ये और बीम इस तरीके से बेंड होगी, तो आपका जो ये पोर्शन और ये पोर्शन है ये एक तरीके से ऐसे चिपकने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये किस तरीके से बन जाएगा, इस तरीके से बन जाएगा। ओके, तो इसका मतलब इस पर शेयर किस तरीके से लगेगा, इस पर शेयर लगेगा इस तरीके से, ठीक है। ये पोर्शन इस साइड खींचेगा और ये पोर्शन इस साइड खींचेगा, तो ये सीधे सीधे दोनों पास आ जाएगा, ये पोर्शन पास आ जाएगा, ये पोर्शन पास आ जाएगा, ठीक है। सेकंड पर शेयर लगेगा। अगर थर्ड की बात करें तो थर्ड पर तो सीधा सीधा टेंशन लगेगा, थर्ड की बात करें तो सीधा टेंशन लगेगा, क्योंकि नीचे वाले पोर्शन पर देखिए नीचे तो टेंशन जनरेट हो रही है, ठीक है। 4 के लिए बात करें तो 4 के लिए वापस कंप्रेशन लगेगा, ठीक है। 5 की बात करें तो 5 पर देखो ये मिड पोर्शन है, तो ये क्या हो गया आपका स्ट्रेस फ्री हो गया, ना तो इस पर शेयर लगेगा ना ही कंप्रेशन टेंशन लगेगा। ओके, 6 की बात करें तो सीधा सीधा टेंशन लगेगा क्योंकि नीचे पोर्शन वाले पर है। ऐसे ही 9 पर भी टेंशन लगेगा, ठीक है। तो देखो अब एक सीधा ही बता देता हूँ मैं, 1 2 1 4 एंड 7 पर तो आपका कंप्रेशन लगेगा, ठीक है। 3 6 और 9 पर तो टेंशन लगेगा। ओके, ऊपर तो सारे आपके कंप्रेशन लगेंगे, नीचे आपके सारे टेंशन लगेंगे। ये 2 के ऊपर और 8 के ऊपर शेयर लगेगा, और जो 5 है ये 5 स्ट्रेस फ्री रहेगा, इस पर ना तो टेंशन लगेगा ना ही कंप्रेशन लगेगा। आप देखना चाहते हो सॉल्यूशन तो इस तरीके से यहाँ देख लो, क्योंकि आपका जो स्ट्रेस का वो इस तरीके से बनेगा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। ओके, तो ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम छोड़ो आप, ये जो ये देख लो आप, ठीक है। आप खुद से भी समझने की कोशिश करो सारे पोर्शंस को। ये क्वेश्चन में दिखा रखा है यहाँ पर 1 2 3 पोर्शन, देखो ये 1 2 3 4 5 6 7 सारे दिखा रखे हैं, और यहाँ पर उनके स्ट्रेस दिखा रखे हैं कि कहाँ स्ट्रेस लगेगा, किस पर किस पॉइंट पर हमारा शियर लगेगा। ओके, इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 12 आप खुद समझो, दिमाग लगाओ उस पर समझ जाओगे। ऐसे क्वेश्चन नंबर 13 है, इसको देखो। Draw the Mohr circle at point 1 2 3 4 5, the given loading diagram is this. अब देखो यहाँ पर ये कैंटिलीवर दे रखा है, ये सिंपली सपोर्टेड नहीं है, ठीक है। आपको अब ये किस तरीके से बेंड होगा, इस तरीके से बेंड होगा, मतलब ऊपर के सारे पे तो टेंशन आ जाएगा और नीचे कंप्रेशन आ जाएगा, ठीक है। सिंपली सपोर्टेड था हमारा बीम जो इस तरीके से बेंड होता है, ठीक है, मतलब नीचे वाले पर तो टेंशन आता है, ऊपर कंप्रेशन आता है। तो इस पर लगेगा तो इस तरीके से लगेगा, ऊपर तो टेंशन आएगा, नीचे कंप्रेशन आएगा, और उसका मोर सर्कल बनाना है आपको। तो देखो इनको देखो, पहले फर्स्ट को देखो, फर्स्ट के ऊपर तो सीधा सीधा टेंशन जनरेट होगा, तो टेंशन जनरेट होगी और कितनी होगी, सिग्मा होगी, मान लिया हमने कुछ भी, ठीक है। अप्रोक्स बनाना है हमें कि हमारे जो भी स्ट्रेस आए वो सिग्मा आ गई, ठीक है। तो ये देखो इस पर स्ट्रेस लग रहा है क्या, कोई भी स्ट्रेस नहीं लगा हुआ, <coughs> लगा हुआ तो है सिग्मा, सिग्मा लगा हुआ है। इस पर कुछ शियर स्ट्रेस लगा हुआ है क्या, शियर स्ट्रेस नहीं लगा हुआ। तो मैंने आपको एक बात बताई थी जब हमने transformation of stress and strain पढ़ा था कि जिस भी प्लेन के ऊपर आप अगर आपका स्ट्रेस नहीं हो, शियर स्ट्रेस नहीं हो, कहीं पर भी आपका शियर स्ट्रेस किसी भी प्लेन के ऊपर ज़ीरो है, अगर वहाँ पर शियर स्ट्रेस नहीं हो तो वहाँ पर जो आपके नॉर्मल स्ट्रेस होंगे सिग्मा 1 सिग्मा 2 वो आपके प्रिंसिपल स्ट्रेस होंगे, ठीक है। ये पॉइंट मैं तो बताया था वहाँ पर, और हमने ऐसे क्वेश्चंस वहाँ पर ड्रॉ भी किए थे। देखो यहाँ पर लगा हुआ है तो मोर सर्कल के अंदर हमारा ये क्या होता है, प्रिंसिपल स्ट्रेस होता है और ये शियर स्ट्रेस होता है। तो यहाँ पर तो ज़ीरो आ जाएगा क्योंकि उसकी वैल्यू ज़ीरो है हमारी शियर स्ट्रेस की, तो और जो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस है वो हमारे पास ये है। ऐसा क्वेश्चन मैंने बताया था, तो ये इसका ये बन गया। अगर पॉइंट नंबर 2 की बात करेंगे तो 2 के ऊपर क्या लगा हुआ है, देखो 2 के ऊपर आपका टेंशन भी लगेगा और साथ ही साथ शेयर भी लगेगा, क्योंकि मिड में आ गया ये। ओके, लगेगा ही नहीं लगेगा? अब आप बोलोगे पहले वाले क्वेश्चन में तो किया ही नहीं, तो पहले वाले क्वेश्चन में अगर आप हमें यहाँ पर पॉइंट देता, यहाँ पर कोई पॉइंट दे देता, तो यहाँ पर पॉइंट के ऊपर हमारा कंप्रेशन भी लगता और साथ ही साथ शेयर भी लगता। ठीक है, इसी तरीके से 2 की बात करेंगे तो 2 में इस तरीके से होगा। अब आपका ये आप इसमें मैंने बताया था सेंटर निकाल सकते हो। सेंटर कैसे निकालोगे? Sigma x plus sigma y by 2, 0, ये आपका सेंटर होता है, इससे निकल जाएगा आपका, क्योंकि हमारे पास सिग्मा एक ही तो है, वाई तो है ही नहीं, तो सिग्मा बाई 2 सिग्मा बाई 2 हो जाएगा। और रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है? रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है? देखो यहाँ लिख रखा होगा सर, नहीं लिख रखा। रेडियस का फॉर्मूला होता है sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau x y का होल स्क्वायर का रूट। ओके, ये फॉर्मूला याद होनी चाहिए आपको, मैंने बताया था बहुत अच्छी तरीके से। तो इसका इस रेडियस और ये आ गया, रेडियस और सेंटर आ गया। अब आपका मोर सर्कल ड्रॉ कर लोगे इस पर, सिंपली आपको इस पर ड्रॉ करना है इनके हिसाब से। 3 की बात करोगे तो 3 तो प्योर शियर है, प्योर शियर का मतलब इसका ओरिजिन सेंटर होगा सर्कल का। 4 भी आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, 3 कंप्रेशन है, प्योर कंप्रेशन है, तो सिंपली कंप्रेशन पे आपने ये ड्रॉ कर दिया। ओके, 4 को देख लो आप, 4 को यहाँ दिखा रखा है, देखो ये रहा। ठीक है, समझो इनको। ऐसा क्वेश्चन मैंने ट्रांसफॉर्म और स्ट्रेस एंड स्ट्रेन किया था, तो जब लास्ट लेक्चर किया था उसमें ऐसे क्वेश्चंस किए थे मैंने, बहुत अच्छी तरीके से समझाया था उन क्वेश्चंस को। ठीक है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे, इन क्वेश्चंस को वापस देखो, समझो, और आगे जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 से आगे करेंगे। ठीक है, लेक्चर को वापस से देख के समझने की कोशिश करो। Thank you.